समाजवादी पार्टी से जुड़ी एक बड़ी खबर है आज सुभे मुलायम सिंग यादो और शिवपाल यादो लखनवु में पार्टी दफ्तर पहुंचे थे SP दफ्तर में अपने अपने कमरे में मुलायम शिवपाल ने ताला लगाया चाभी अपने साथ ले गए विवेक तिवारी हमारे साथ जुड़े हुए है विवेक ऐसा लगता है कि सबसे बड़ा खत्रा यही है कि किसी की एपसेंस में कोई पार्टी पर कबजा न कर ले इसलिए ताला और चाभी साथ ले गए वो तो बस नहीं चला वरना शायद वो जमीन भी अपने साथ ही ले जाते देखिए समाज़ादी पार्टी पर किसका कबजा है यह सवाल अभी हल होना बाकी है और इससे पहली जन नरेश उतन जिस दिन प्रदेश अध्यर्श बनेते हैं उसे दिन होनों ने पुलिस की मज़द से समाज़ादी पार्टी दफ्तर पर कबजा कर लिया था शिपाल का कमरे का ताला तोड़ दिया था अपना ताला डाल दिया था और शिपाल के नाम की तक्ती भी उतार दी थी अब शिपाल की कमरे पर जो तक्ती लगा दी गई है वो कैनल मंत्री की है यानि वो पुरानी कोई तक्ती है जो शिपाल के समर्थों ने समभवता वहाँ पर डाली है मुलायन सिंग यादो शिपाल आज जंजावात के बीच में अपने दफ्तर पहुंचे है और वहाँ पर मुलायन सिंग यादो ने अपने कमरे में अपना ताला डाला है यह देखना होगा ऐसा लगता है कि टक्राव की इस्चिती बन वही है विवेक ये भी मैं आपसे जाना चाहूँगा कि शिपाल ने ताला डाला तो ठीक है लेकिन अगर मुलायम सिंग को भी ताला डालने की जरूरत पढ़ गई है अपने कमरे में तो इसका मतलब ये है कि क्या जो उस दिन प्रदेश अध्यक्ष के लोगों ने किया कुछ वैसा ही राश्ट्री अध्यक्ष के लोग भी करेंगे ये मान ले हम मुलायम सिंग को इस बाद का भी अंदेशा है इस बिल्कुर इस बाद का अंदेशा है कि उनके कमरे का कोई दुरूपियों ना कर पाए कुछ कागज वगरा भी वहाँ थे जो शायद मुलायम सिंग अपने साथ ले गए है हालंकि मुलायम सिंग के कमरे के बाहर जो रास्टी अध्रिक्ष मुलायम सिंग यादब की तख्ती लगी थी उसको उस दिन नहीं हटाय गया था वो सुरक्षित थी वो अभी भी है लेकिन हाथ ताला उन्होंने जरूर अपना डाल दिया है शायद उनको इस बात का अंदेशा होगा कि उनका भी ताला तोड़कर अंदर प्रवेश कर सकते हैं लोग समाज़वादी पार्टी के जो दूसरी के में करता मरतक है इसी वज़े से उन्होंने अपना ताला डाला है चलिए बहुत शुक्रिया हलाकि इस तरीकी के आरूप लगते रहे हैं कई बार कबजे को लेकर के इसमें हो सकता है कि एक्सपर्टाइज हो जिसका अंदाजा पार्टी के उन नेताओं को हो जो अपनी जगह से दायवाय जा रहे है